सरल टेक के लिटिस्ट और फ्री अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब पर्टिट पर किलिक कीजिए और वेल आइकोन को भी दवाईए सरल टेक में आपका प्रिस्ट स्वागत है दोस्तो में नाम सुनसिक चौहान है और आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि आप किस परकार अपने अधर काट को अपने अधर काट को अपने अधर काट से लिंक कर सकते हैं और आज के वीडियो में हम बात करेंगे यह आपके अक प्रकार लिंक कर सकते हैं इसमें हमें किस प्रकार की उजर आईडी और लॉग इन पास्पर की जगुरत नहीं पड़ती है वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का लाल बटन देखेगा आप इस पर किलिक करें और बगल में आपको नोटिफिकेशन का चिंस होगा वेल का आप उस पर किलिक करके नोटिफिकेशन अन कर लें इससे क्या होगा सब्सक्राइब के आने वाले सब वीडियो की नोटिफिकेशन आपको म और इसके बाद आपको दूसरे नमपर पर एक लिंक मिलेगी इस्टेट बैक आप इंडिया आप इसको फूराइटेस देखें www.online.svi.com है आप इस पर क्लिक करें इस पर क्लिक करने के बाद हम svi की online साइट पर आजाते हैं और यहाँ पर आपको एक option मिलेगा आप देख सकते हैं तीसे नमबर मिलेगा आधा लिंक यह new option है आप इस पर क्लिक करें इसके बाद हमारे सामने यह वाली स्कीन्स होगी यहाँ पर आपको अपना account number लिखना है जिस account number से आपना अधान नमबर लिंक करना चाहते हैं वह आपना account number यहाँ पर टाइप करने हमने यहाँ पर अपना account number टाइप कर दिया है और नीचे वाले बॉक्स में यह वाला अटेक्स जो स्रूब हो रहा है आप इस पर क्लिक कर दें और इसको फिल करने आपके केस में कोई दूसरा टेक्स आएगा आप वह वाला अटेक्स बरें और इसके बाद हम submit पर क्लिक करते करने के बाद आपके account पर जो भी mobile नंबर रिष्टर होगा उस पर एक OTP आईगी बन टाइप पासबर आपको यहाँ पर इसको फिल करना होगा बाइचान से यह आपको OTP नहीं आती है तो आपको क्या करना होगा यह लिखा है click here to recent the OTP आप इस पर क्लिक कर देते हैं तो करते हैं इसके बाद वह आपसे आपका आधार नंबर मांग रहा है आपको अपना आधार नंबर यहाँ पर टाइप करना है और रिएंटर के लिए फिर से आपको आधार नंबर यहाँ पर टाइप करना है एक बार यहाँ पर करना है और एक बार फिर से करना है दोनों आधा कंडिशन एग्री करने हुई तो आप इसको क्लिक कर दें और यदि आप टर्म और कंडिशन पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर लेका है क्लिक है आप इस पर क्लिक करके उनकी टर्म और कंडिशन को पर सकते हैं इसके बाद हम सम्मिट पर क्लिक करते हैं सब्मिट पर क्लिक करने के बाद आपके उस नंबर पर OTP भीज जाएगी जो आपके आधार कार्ट से लिंक है यहाँ पर लिखा है Enter the one time password receive on your mobile number registered with आधार आपने मान लिजिए बैंक में कोई अलग नंबर दिया है तो वो OTP आ चुकी है बैंक की तब से बिज़े गई है और आपने कोई अधार नंबर दे रखाया है तो अधार नंबर को OTP भीज जाएगी इस बार आपके उस नंबर पर विज जाए जो आपके आधार कार्ट से लिं होगी तो आप देख सकते हैं हमारे जो आधार कार्ट सा वो लिंक हो गया है हमारी से और जो भी आपके अकाउंट का जो सियाइफ नंबर होगा जिसे हम कस्टमर आइडी बोलते हैं उसके चारग यहां पर सो हो रहा है क्योंकि इस परकिरिया में आपका जो आधार नंबर है तो हमने बड़ी आसानी से ना कोई इंटरनेट बैंकिंग का यूज करती हुए ना किस परकार की उज़र आइडी और पास्पर डालती हुए अपने आधर काट को अपने अकाउंट से लिंक कर लिया है वो भी ऑनलाइन तो दोस्तों आसा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया हुगा एड़ी वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले सब्सक्राइब करें और इस वीडियो के समद्द कोई भी कमेंट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में जब लिखें मै मैं उसका reply जरू करूँगा आने वाले वीडियो उक्साद में जल्दी आहरे रहूँगा जब तक लिए धन्यवाद आपका दिन सुब रहे